दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछूं कि आपका फेवरिट एनिमल पैट कौन्स है, तो आप शायद एक सेकेंड तक का समय ना लेते हुए, अपने फेवरिट पैट्स का नाम गिनवाना शुरू कर देंगे. लेकिन आपको क्या लगता है कि पूरी दुनिया में सबसे ज़ादा आपका ही पेट क्यूट है? देखिए, ऐसी गलत फेमी में मत रहिए. दोस्तों, अगर आप कुछ ऐसा सोच रहे हैं, तो आप पूरी तरह से गलत हैं. क्योंकि आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको दुनिया के दस ऐसे क्यूट पेट से मिलवाने जा रहे हैं, जो सच में सबसे अलग दिखते हैं, और हाँ, जिनको देखने के लिए लोग तरसते हैं, और हाँ, यदि मिल जाए, तो एक बार जरूर सोचेंगे कि काश, ये ह बेवी गोट कई रंगों में होते हैं, जिसमें से सफेद रंग में ये सबसे जादा अच्छे लगते हैं, लेकिन जब इनका जन्म होता है, तो ये सिंगल सर्व ट्विन्स भी हो सकते हैं, जादा तर ये ट्विन्स एक जैसे ही दिखते हैं, और कभी-कभी अलग भी दिखत ऐसा इसलिए किया जाता है कि जैसे जैसे इनकी persistence बढ़ती जाती है उससे भी दोगुना तेजी से इनके नाकून की質 भी बढ़ने लगती है क्योंकि अगर नाकून ज़ादा बढ़ जाएंगे तो इनको चलने में problem होती है बचे दोस्तों इन बेबी गोट को दोड़ना, कूदना, भागना और मस्ती करना बहुत पसंद है ऐसा करते वक्त ये और भी जादा प्यारे लगते हैं इतना ही नहीं बलकि इन्हें इंसानों के साथ खेलना भी बहुत पसंद है बहुत से लोग इन्हें अपने घरों तक में पालते हैं क्योंकि ये इतना क्यूट है इसलिए तो दोस्तों क्या आप भी इस क्यूट से दिखने वाले बेबी गोट को पालना चाहेंगे कॉमेंट करके ज़रू बताएं दोस्तों जरा शुगर ग्लाइडर को तो देखिए ये जानवर ऐसे दिखते हैं जो दिखने में गिलैरी की तरह बहुत ही क्यूट होते हैं और इनके पास एक स्पिशल एबैलिटी भी होती है ये आसानी से एक पेड़ से दूसरे पेड़ तक ग्लाइड कर सकते हैं दोस्तों इनका कद काफी छोटा होता है इसलिए ये इतने क्यूट लगते हैं दोस्तों ये आस्ट्रेलिया में पाये जाने वाला जानवर है इसे अपनी बड़ी सी फैमिली में रहना बहुत जादा पसंद है ये इतने चोटे होते हैं कि आप इन्हें आसानी से अपनी हथेली पर बिठा सकते हैं इन्हें बगीचे बहुत पसंद आते हैं यही बज़ा है, दोस्तों की इन्हें पालने वाले लोग अपने बड़े से बगीचे में इन्हें पालते हैं, इनके नाखून काफी बड़े होते हैं, जिसमें अगर ये आपको जोर से पकड़ लें, तो चोट भी लग सकते हैं, दोस्तों इसकी कीमत एक लाख रुपए के आस जाती हैं, जो एक से बढ़कर एक होती हैं, और खूबसूरत भी होती हैं, दोस्तों अगर हम कैट्स की बॉड़ी देखें, तो दिखने में बहुत ही फ्लेक्जिबल होती हैं, जिसके कारण ये छोटी सी जगह से भी आसानी से निकल सकती हैं, बिल्लियां स्मेल को लेकर बह बिल्लियां आती हैं, और घर में सामान उठा-पटक करने लगती हैं, बिल्लियां एनरजी बचाने के लिए 14-15 घंटे सोती हैं, ये अपनी हाइट से 6 गुना जादा लंबी छलंग लगा सकती हैं, आपको तो ये पता ही होगा कि बिल्लियां ककडी से बहुत डरती हैं, जिय दोस्तों आपने हिरन को पाला भले ही ना हो, लेकिन चिडिया घर में जरूर देखा होगा, जो अपने अट्रैक्टिव लुक की वज़य से बहुत ही अलग लगते हैं, दोस्तों जब एडल डियर इतने खुबसूरत लगते हैं, तो इनके बच्चे तो बाप रे बाप, और भी जादा खुबसूरत लगते होंगे, सही का ना? जब इनका जन्म होता है, तो इनका वजन दो से चार किलोग्राम तक होता है, और इनकी बोडी पर सफेद स्पॉर्ट जन्म से ही होते हैं, ये वाइट स्पॉर्ट खुबसूरत ही नहीं, बलकि इन्हें जाडियों में और करीब एक साल बाद ये वाइट स्पॉर्ट गायब भी हो जाते हैं, और अगर इनके स्वभाव की बात की जाए, तो ये बहुत ही शर्मीले और चंचल होते हैं, दोस्तों एक बात को जरूर ध्यान में रखना, जब ये जाडियों में छुपे हों, तो इनको पकड़ने क गलती बिल्कुल भी नहीं करना, क्योंकि उनकी मा उनके आसपास ही होती है, अगर आप उस फान को छूलेंगे, तो उसकी मा उसे अपनाएगी नहीं, और आप पर अटैक भी कर देगी, इसलिए इसे दूर से ही देखें, और अगर ज़रुत पड़े, तो एनिमल केर टीम से स खूबसूरत दिखते हैं, और ये हम इसलिए बोलने हैं क्योंकि ये वास्तों में बहुत क्यूट होते हैं, ये दिखने में तो अच्छे लगते ही हैं, साथ में बहुत प्यारे होते हैं, अगर इनके स्वभाव की बात की जाए, तो ये बहुत चंचल और शरारती होते हैं, ये अपने जीवन काल में बहुत सोते हैं लेकिन जब ये थोड़े से बड़े हो जाते हैं तो ये पूरे दिन खेलते ही रहते हैं ये कुछ न कुछ खुरापात करते ही रहते हैं और ऐसा भी बताया जाता है कि इनका ये नाम लैटन भाशा से लिया गया है जिसका मतलब थीफ होता है इनका भी कुछ यही काम होता है ये चीजों को इधर से उधर करते रहते हैं इनको यही करने में बहुत मज़ा आता है दोस्तों लड़कियों को ये जानवर बिल्कुल भी नहीं पसंद आने वाला ये काफी अजीब से दिखाई पढ़ने वाली चिपकली इगवाना है जो की आफरीका में पाई जाती है ये चिपकली की ऐसी प्रजाती हुआ करती है जो हाई भी बोर हुआ करती है ये चिपकली ना तो अग्रेसिव होती है और ना ही जहरीली ये अपने honor से बहुत प्रेम करने वाली होती है पर दोस्तों अगर देख रेख ना हो तो चुड़चुड़ा सुभाव तो natural है ही दोस्तों 15 से 20 साल तक जिन्दा रह पाती है ये दोस्तों अगर आप इस प्यारी से जानवर को अपनी पीठ पर रखकर बाहर निकल जाए तो देखने वाले लोग तो आपको देखकर बावले हो जाएंगे इसकी कीमत दोस्तों कुछ जादा नहीं करीबन 50,000 रुपे में ये आपको मिल जाएगा दोस्तों ये जानवर को देखने के बाद आपका मन होगा कि इसको बिलकुल अभी खरीद ले चाहे ये कितने का भी मिले जी हाँ दोस्तों ये बंदरों की ऐसी प्रजाती है जिनका कद मुश्किल से 9 महीने के बच्चे के जितना ही हो पाता है दोस्तों अमेरिका में पाए जाने वाले बंदर की इस ब्रीड को दुनिया के सबसे छोटू बंदर के नाम से जाना जाता है जादा से जादा 100 ग्राम के बजन के ही हो पाते हैं और ये दिखने में इतने जादा क्यूट होते हैं कि इसी वज़े से हम इनसान इनको बहुत पसंद करते हैं ये बंदर खेलते कूटते और इधर उधर फुदकते रहते हैं और साथ ही किसी को भी अपनी हरकतों से खुश कर सकते हैं दोस्तों इनकी उम्र 12 साल तक की हो सकती है ये वेजेटेरियन होते हैं यदि आप इन्हें पालना चाहते हैं तो आपको 2 लाख रुपए खर्च करने पड़ेंगे दोस्तों है ना कमाल की चीज़ इस बंदर को क्या आप भी पालना चाहते हैं नीचे में कॉमें कॉमें करके जरू बदाइए दोस्तों चमकादर सबसे अजीब और खतरनाक दिखाई पड़ने वाले जानवर होते हैं लेकिन इनकी एक स्पूशीज ऐसी है कि जो एकदम गोलू-मोलूसी होती है तो मिलिए वाइट बैट से दोस्तों वर्षा बनों में पाई जाने वाले ये चमकादर बहुत मासूम से दिखाई पड़ते हैं ये ज़्यादा तर हैलिकॉर्णिया नामक पेड़ के पत्तों के निशले भाग में पाई जाते हैं दोस्तों ये चमकादर ना तो कीडे खाते हैं और ना ही किसी का खून पीते हैं फूल पत्ती खाने वाले ये चमकादर इतने स्वीट और क्यूट दिखाई परते हैं कि लोगों को इनको पालने का काफी जादा शौक होता है और अगर आप इन गोलू-मोलू जैसे दिखने वाले चमकादर को खरीदना चाते हैं तो आपको चार चमकादर का दो लाख रुपए देना होगा आप इन्हें अकेले नहीं खरीद सकते क्योंकि अपने ग्रूप में साथ रहना पसंद करते हैं अगर आप नहीं है अपने ग्रूप से दूर किया तो ये जादा दिन तक जिन्दा नहीं रह पाते हैं ये आकटिक लोमडी, सफेद लोमडी, धुरूवी लोमडी या बर्फ लोमडी की रूप में जानी जाती है ये उतरी गुलार्द के आकटिक शेत्रों में पाई जाती है इसे ठंड वाता वरण में रहना पसंद है इसलिए उनकी काफी मोटी चमडी जो फर से धकी होई होती है ये सफेद रंके होते हैं और दिखने में काफी क्यूट लगते हैं लाल पांडा नेपाल, भारत, म्यामार और भूटान के जंगलों में पाई जाते हैं जैसा इसका नाम है वैसा ही इसका रंग भी लाल होता है इनके शरीर पर सफेद और काली धारियां होती हैं जो की इसे बेहत आकर्शन बनाती हैं ये दिखने में काफी छोटे और क्यूट होते हैं इन्हें देखकर आपका मन इन्हें तुरंत अपने घर ले जाने का करेगा वैसे भी ये बड़े गोलु मोलु से होते हैं है ना, बड़े ही प्यारे लगते हैं वैसे शेर बिल्लियों की एक प्रजाती है लेकिन ये बिल्लियों की तरह बिल्कुल भी शांत नहीं होते हैं इनकी हरकते बिल्लियों के माफिक तो बिल्कुल भी नहीं होती हैं ये बेहदी खतरनाक और अटैकिंग होते हैं ये दिखने में तो काफी खूबसूरत लगते हैं और अगर आपको देखने को मिल जाए तब तो समझी आपकी किस्मत काफी अच्छी है बहुत कम लोग देख पाते हैं इसको बहुत ही कम तो दोस्तों आपको इन में से कौन सा क्यूट अनिमल सबसे ज़्यादा अट्राक्टिव लगा जिसे आप अपने घर पर पालना जरूर बचाएंगे नीचे हमें कॉमेट करके जरूर बदाएए अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा मेट यो इन अनदर वीडियो तिल दाट गुडबाई